हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है अमित कुमार और मैं आपके लिए क्या लेके आया हूं आज नंबर एनालॉजी की सेकंड क्लास, जिसमें हम डिस्कस करेंगे 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आज का आपके सामने ये रहा। फर्स्ट क्वेश्चन है कि two ratio four ratio eight का रिलेशन इसके साथ है, आपको बताना है कि three ratio six ratio nine का रिलेशन किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है eighteen ratio twenty seven ratio fifty four, second option है five ratio ten ratio seventeen, third option है six ratio twenty four ratio fifty six और लास्ट ऑप्शन है fifteen ratio thirty ratio forty five. जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर कैसे निकालेंगे। टू का यहां पर फाइव टाइम कर रहे हैं, टू फाइव जा टेन, सेम यहां पर हो रहा है four into five and eight into five. Same logic आपने यहां भी अप्लाई करना है। थ्री इंटू फाइव करेंगे फिफ्टीन आएगा, सिक्स इंटू फाइव करेंगे थर्टी आएगा और नाइन इंटू फाइव करेंगे तो फोर्टी फाइव आएगा। Fifteen ratio thirty ratio forty five यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने ये रहा। फोर रेशियो ट्वेल्व का जो संबंध है वही संबंध बताना है कि फाइव का किसके साथ होगा। फर्स्ट ऑप्शन है ट्वेंटी फाइव, सेकंड ऑप्शन है ट्वेंटी, थर्ड ऑप्शन है ट्वेंटी टू और लास्ट ऑप्शन है आपके पास थर्टी। चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या रहेगा। इस क्वेश्चन में फोर का स्क्वायर हो रहा है, माइनस फोर करेंगे, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन माइनस फोर करेंगे तो ट्वेल्व आएगा। सेम लॉजिक आपने यहां लगाना है। फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव करेंगे तो आपके पास ट्वेंटी आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं। इसमें दिया गया कि फोर्टी नाइन का रिलेशन एट्टी वन से जो है वो ही रिलेशन सिक्सटी फोर का बताना है किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है थर्टी सिक्स, सेकंड ऑप्शन है हंड्रेड, थर्ड ऑप्शन है वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी वन और लास्ट ऑप्शन आपके पास है वन फोर्टी फोर। जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए इसका सही आंसर क्या रहेगा।
चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या रहने वाला है। 49 को लिख सकते हैं 7 का स्क्वायर, 81 आएगा 9 का स्क्वायर। सेम लॉजिक यहां भी अप्लाई करेंगे। 64 को लिख सकते हैं 8 का स्क्वायर, तो नेक्स्ट आपका क्या आएगा 10 का स्क्वायर, क्योंकि यहां पर 7 के बाद 9 आया था। सेम लॉजिक यहां लगेगा, 8 के बाद 10 आएगा, 10 का स्क्वायर यानी कि 100 आएगा। इस क्वेश्चन का सही answer option number B, option number B बिल्कुल सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने ये है। जल्दी से बताइए कि इसका सही आंसर क्या रहने वाला है। क्वेश्चन दिया गया है कि 371 का रिलेशन है 150 के साथ, आपको बताना है कि 468 का रिलेशन किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है 247, सेकंड ऑप्शन है 357, थर्ड ऑप्शन है 246 और लास्ट ऑप्शन है 345। लास्ट ऑप्शन आपके पास है 345। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को करने का क्या तरीका सही रहेगा। 1 के बाद 0 आई है, मतलब माइनस वन हुआ है। उसी तरह यहां पर 8 से माइनस वन करेंगे तो 7 आएगा। तो जिस क्वेश्चन, जिस ऑप्शन का यूनिट डिजिट 7 है वही आपके सही हो सकते हैं, बाकी आपके निग्लेक्ट हो गए। ऑप्शन नंबर डी यहां पर निग्लेक्ट हो गया, ऑप्शन नंबर सी भी यहां पर निग्लेक्ट है। आगे देखते हैं फाइव सेवन से टू माइनस करेंगे तो 5 आएगा। सेम यहां पर 6 में से 2 माइनस करेंगे तो 4 आएगा, और 2 और 4 ये सिर्फ आपका ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी भी यहां पर गलत हो गया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा 247। इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा 247, option number A. Next question, question number 25 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर 25 ये दिया है 42 का रिलेशन है 31 के साथ, आपको बताना है किसका रिलेशन किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है 97 रेशियो 86, सेकंड ऑप्शन है 53 रेशियो 46, थर्ड ऑप्शन है 79 रेशियो 86 और लास्ट ऑप्शन आपके सामने है 64 रेशियो 79। जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। इस क्वेश्चन में हो क्या रहा है, यहां पर 42 और 31 के बीच डिफरेंस कितने का है, सॉरी इसके बीच का डिफरेंस है 11 का। आपको ऐसा ऑप्शन देखना है जिसके बीच का डिफरेंस 11 होगा। इन दोनों के बीच का डिफरेंस देखेंगे 53 और 46 के बीच का, तो वो डिफरेंस है 7 का। 64 और 79 इनके बीच का डिफरेंस देखेंगे तो वो डिफरेंस है आपके पास 16 का।
सेम 79 और 86 के बीच का डिफरेंस देखेंगे तो डिफरेंस है 7 का, और 97 और 86 के बीच का डिफरेंस है 11 का। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number A 97 ratio 86। Next question, question number 26 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर 26 दिया कि 7 का रिलेशन है 17 के साथ, आपको बताना है कि किसका रिलेशन 50 के साथ होने वाला है। चार ऑप्शन आपके सामने है। फर्स्ट ऑप्शन है 23, सेकंड ऑप्शन है 26, थर्ड ऑप्शन है 124 और लास्ट ऑप्शन आपके सामने है 126। जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए इसका सही आंसर क्या रहने वाला है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कि इसका सही आंसर क्या रहने वाला है। 7 को लिख सकते हैं 2 का क्यूब माइनस 1, 7 आएगा आपके पास 2 का क्यूब माइनस 1। 17 को लिख सकते हैं 4 का स्क्वायर माइनस सॉरी 4 का स्क्वायर प्लस 1। 50 को लिख सकते हैं 7 का स्क्वायर प्लस 1। उसी तरह बताना है क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। देखिए यहाँ पर 4 के 2 के बाद 4 आया है तो 5 <clears throat> जब 5 लिखेंगे यहाँ पर 5 का स्क्वायर करेंगे, सॉरी 5 का क्यूब करेंगे माइनस 1 करेंगे तो आपके पास आएगा 124, क्योंकि 5 का क्यूब होता है 125 और उसमें से 1 माइनस करेंगे तो 124 आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन में ऑप्शन ए बिल्कुल गलत आंसर दिया, इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 आपके सामने ये रहा, जल्दी से इसका आंसर बताना क्या होगा। 1648 रेशियो 1339 प्रोपोर्शन 2266 क्या रिलेशन किसके साथ होगा वो बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है। फर्स्ट ऑप्शन है 1234, दूसरा ऑप्शन है 2133, तीसरा ऑप्शन है 1442 और लास्ट ऑप्शन है 1551। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन में किया क्या गया है, इस नंबर को दो पार्ट में डिवाइड किया है, दो दो डिजिट्स में। 16 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 48 आएगा। सेम 13 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 39 आएगा। उसी तरह 22 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 68 आएगा। चार ऑप्शन में से वो ऑप्शन उठाना है जिसमें पहले दो डिजिट की मल्टीप्लाई 3 से करने पर नेक्स्ट 2 डिजिट आ जाए, तो वो सिर्फ ऑप्शन नंबर 3 ही एक ऐसा है जिसमें दिया गया है। 14 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 42 आएगा, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपका एक 1442, यानी कि ऑप्शन नंबर सी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 दिया गया कि 17 का रिलेशन किसके साथ है। सेम रिलेशन यहां पर है 145 का 195 के साथ। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है 42, सेकंड ऑप्शन है 35, थर्ड ऑप्शन है आपके पास 30 और लास्ट ऑप्शन है 24। जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को करने का सही तरीका क्या रहेगा। 17 को लिख सकते हैं 4 का स्क्वायर प्लस 1, 17 को लिख सकते हैं 4 का स्क्वायर प्लस 1, 145 को लिख सकते हैं 12 का स्क्वायर, 12 का स्क्वायर प्लस 1, 195 आएगा 14 का स्क्वायर माइनस 1, 12 के बाद 14 का स्क्वायर किया गया है। उसी तरह यहां पर 6 के बाद, 4 के बाद 6 का स्क्वायर करेंगे, 6 का स्क्वायर 36, उसमें से 1 माइनस करेंगे तो 35, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा 35। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 आपके सामने ये रहा। इसमें दिया गया 24 का रिलेशन 126 के साथ जो है वो रिलेशन आपको बताना है कि 48 का किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है 433, सेकंड ऑप्शन है 192, थर्ड ऑप्शन है 240 और लास्ट ऑप्शन है 344। जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए इसका सही आंसर क्या रहेगा। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। 24 को लिख सकते हैं 5 का स्क्वायर माइनस 1, 25 माइनस 1 करेंगे 24 आएगा। 126 को लिख सकते हैं 5 का क्यूब, 5 का क्यूब प्लस 1। उसी तरह 48 को लिखेंगे 7 का स्क्वायर माइनस 1 और नेक्स्ट क्वेश्चन मार्क की जगह आएगा 7 का क्यूब प्लस 1, 7 का क्यूब 343 और 343 में 1 प्लस करेंगे तो 344। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30 आपके सामने ये रहा। 2 का रिलेशन 7 के साथ है, आपको बताना है 6 का रिलेशन किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है आपके पास 40, सेकंड ऑप्शन है 39, थर्ड ऑप्शन 50 है और लास्ट ऑप्शन है 72। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए।
चलिए जानते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। टू का स्क्वायर करेंगे, फोर आएगा, उसमें तीन प्लस कर देंगे तो आपके पास आएगा सेवन। उसी तरह सिक्स का स्क्वायर करेंगे, छत्तीस आएगा, छत्तीस में तीन प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा थर्टी नाइन। यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस question, sorry option number B इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यानी कि थर्टी नाइन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। चलिए next question, question number thirty one आपके सामने ये रहा। दिया गया कि फोर्टी सेवन का रिलेशन है सिक्सटी फाइव के साथ, आपको बताना है कि फिफ्टी नाइन का रिलेशन किसके साथ रहेगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है नाइन्टी फाइव, सेकंड ऑप्शन है हंड्रेड एंड टेन, थर्ड ऑप्शन है हंड्रेड एंड सिक्स और लास्ट ऑप्शन है वन हंड्रेड एंड एटीन। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए इसका, इसका सही आंसर क्या रहेगा। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को करने का सही लॉजिक क्या रहने वाला है। फोर और सेवन दो डिजिट इनको प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा इलेवन, सिक्स और फाइव को प्लस करेंगे तो भी आएगा इलेवन। सेम लॉजिक यहां लगाएंगे, नौ और पांच को प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा फोर्टीन। हमने ऐसा ऑप्शन देखना है जिसके डिजिट्स का सम फोर्टीन होगा, तो वो फर्स्ट ऑप्शन ही दिख रहा है जिसके डिजिट का सम फोर्टीन है। बाकी आप सेकंड ऑप्शन चेक करोगे फोर्टीन नहीं बन रहा है, लास्ट ऑप्शन भी नहीं है, ना ही तो थर्ड ऑप्शन है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए नाइन्टी फाइव, क्योंकि इसके डिजिट का सम कितना है फोर्टीन रहेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू आपके सामने ये रहा। ट्वेंटी का रिलेशन दिया गया है थर्टी के साथ, आपको बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा कि जिसका रिलेशन सेवेंटी, सेवेंटी टू के साथ हो। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है फिफ्टी सिक्स, सेकंड ऑप्शन है फिफ्टी नाइन, थर्ड ऑप्शन है सिक्सटी एट और लास्ट ऑप्शन आपके सामने सिक्सटी वन। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए इसका सही आंसर क्या रहेगा। चलिए जानते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। ट्वेंटी को लिख सकते हैं फाइव इंटू फोर, ट्वेंटी को लिख सकते हैं फाइव इंटू फोर, थर्टी को क्या लिखेंगे फाइव इंटू सिक्स। उसी तरह सेवेंटी टू को लिख सकते हैं नाइन इंटू एट। अगर आप यहां से थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो फाइव यहां पर कॉमन है दोनों में ही, फोर के बाद सिक्स आएगा, फोर के बाद सिक्स आएगा, तो एट से टू दो पहले यानी कि सिक्स आएगा और यहां पर कॉमन रहेगा नाइन, तो नाइन इंटू सिक्स करने पर आपको मिलेगा फिफ्टी सिक्स। नाइन इंटू सिक्स करेंगे तो आपको मिलेगा फिफ्टी सिक्स, यानी कि क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का सही आंसर हो जाएगा फिफ्टी सिक्स।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33 आपके सामने ये रहा। 30 का रिलेशन दिया गया है 130 के साथ, आपको बताना है क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है 20 का रिलेशन है 120 के साथ, 37 का रिलेशन है 210 के साथ, थर्ड ऑप्शन में 42 का रिलेशन है 222 के साथ और लास्ट ऑप्शन है 49 का रिलेशन है 350 के साथ। 49 का रिलेशन है 350 के साथ। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। 30 और 130 के बीच का गैप है 100 का, तो हमने वो ऑप्शन देखना है जिसके बीच का गैप 100 होगा, तो वो सिर्फ ऑप्शन नंबर ए ही दिख रहा है जिसमें 100 का गैप है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 20 रेशियो 120। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 20 रेशियो 120, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन में दिया गया है कि 423 का जो रिलेशन 657 के साथ है, आपको बताना है सेम की 534 का रिलेशन किसके साथ होगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है 678, सेकंड ऑप्शन है 867, थर्ड ऑप्शन है 768, लास्ट ऑप्शन है 876। लास्ट ऑप्शन आपके सामने रहेगा 876। तो जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। अगर आप 3 से 7 तक जाएंगे प्लस 4 हो रहे हैं, सेम 2 से 5 तक जाएंगे प्लस 3 हो रहे हैं, उसी तरह 4 से 6 तक जाएंगे प्लस के 2 हो रहे हैं। तो सेम लॉजिक हम यहां पर अप्लाई करेंगे। 4 में अगर 4 प्लस करेंगे तो 8 आएगा, मतलब जिस भी ऑप्शन का यूनिट डिजिट 8 है उस वो आपका आंसर होगा, उनको छोड़कर आपके सारे के सारे ऑप्शन निगलेक्ट हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी यहां पर निगलेक्ट हो गए। आगे देखते हैं, 3 में हम करेंगे 3 प्लस तो आपके पास आएगा 6 और वो सिर्फ ऑप्शन नंबर सी ही दिख रहा है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 34 का सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन 35 दिया गया है कि 13 का रिलेशन है 24 के साथ, आपको बताना है क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। चार ऑप्शन आपके सामने गिवन है, 45 रेशियो 79, सेकंड ऑप्शन है 56 रेशियो 78, थर्ड ऑप्शन है 35 रेशियो 59 और लास्ट ऑप्शन है 57 रेशियो 68। तो जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए इसका सही आंसर क्या रहेगा।
चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा और कैसे निकलेगा, क्या लॉजिक लगेगा इस क्वेश्चन में। अगर इनके बीच का गैप देखोगे तो आपके पास 11 का गैप है, तो हमने वही ऑप्शन ढूंढना है जिसके बीच 11 का गैप होगा। तो वो सिर्फ ऑप्शन नंबर आपका डी ही दिख रहा है जिसमें 11 का गैप है। ऑप्शन नंबर डी में ही 11 का गैप है, मतलब ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Question number 35 option number D इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर 36 दिया गया है कि वन 123 का रिलेशन है 36 के साथ। आपको बताना है कि 222 का रिलेशन किसके, सॉरी 221 का रिलेशन किसके साथ होगा। चार ऑप्शन गिवन है आपके सामने, 52 फर्स्ट ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन है 69, थर्ड ऑप्शन 72 और लास्ट ऑप्शन है 25। लास्ट ऑप्शन 25 दिया है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है। अगर 123 के हम डिजिट को प्लस करेंगे तो आपके पास आ रहा है 6 और 6 का स्क्वायर करेंगे तो आएगा 36। सेम लॉजिक हम यहां पर अप्लाई करेंगे, डिजिट का सम हो रहा है आपके पास 5 और 5 का स्क्वायर करेंगे तो आपके पास आएगा वन हंड्रेड एंड, सॉरी, 25। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा 25, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर 37 दिया गया है कि क्वेश्चन मार्क का रिलेशन है 63 के साथ, आगे दिया गया कि 8 का रिलेशन है 26 के साथ। आपको बताना है क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। चार ऑप्शन गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है 12, सेकंड ऑप्शन है 9, थर्ड ऑप्शन है 18 और लास्ट ऑप्शन है 15। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा। अगर यहाँ डिजिट का सम बन रहा है आपके पास 8, सेम लॉजिक यहाँ लगेगा आपका। डिजिट का सम कितना हो रहा है यहाँ 8 हो रहा है। यहां देखेंगे तो 6 और 3, डिजिट का सम कितना बन रहा है 9 बन रहा है। तो आपको वो ऑप्शन देखना है जिसके डिजिट्स का सम 9 हो, तो उसमें ऑप्शन नंबर ए तो निग्लेक्ट हो गया, ऑप्शन नंबर डी भी निग्लेक्ट हो गया। अब ऑप्शन नंबर सी अगर इसके डिजिट का सम करेंगे तो वो आएगा 9 और ऑप्शन नंबर बी में भी 9 दिया हुआ है, लेकिन ऑप्शन नंबर बी यहां पर गलत हो जाएगा क्योंकि अगर यहां पर 0 9 करके लिखा हुआ होता तो आपका ये सही होता, लेकिन यहां पर टोटल 9 दिया हुआ है, सिंगल 9 दिया है, इसलिए ऑप्शन बी आपका गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 37 ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही रहेगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर 38 का दिया गया है कि 72 का रिलेशन है 53 के साथ है, आपको बताना है 64 का रिलेशन किसके साथ होगा। चार ऑप्शन गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है 44, सेकंड ऑप्शन है 54, थर्ड ऑप्शन है 52 और लास्ट ऑप्शन है 70। तो जिस किसी को इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। जिस किसी को भी इसका सही आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। चलिए जानते हैं इस क्वेश्चन को करने का सही लॉजिक क्या रहेगा। 5 और 3 डिजिट का सम करेंगे 8 आएगा, 7 2 डिजिट का सम करेंगे 9 आएगा। उसी तरह 6 और प्लस 4 करेंगे तो आपके पास आएगा 10। यहाँ 9 के बाद 8 आया है तो 10 के बाद 9 आएगा, मतलब जिसके डिजिट का सम 9 होगा वही आपका सही आंसर होगा। तो फर्स्ट जो ऑप्शन है उसके डिजिट का सम 8 है, गलत हो गया। सेकंड का डिजिट सम है 9, तो ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39 आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन दिया गया कि 6 का रिलेशन है 64 के साथ, आपको बताना 11 का रिलेशन किसके साथ होगा। चार ऑप्शन गिवन है, 144 first option, second option 169, third option 121, last option है 124। लास्ट ऑप्शन आपके पास है 124। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा। 6 के बाद यहाँ 8 का स्क्वायर किया गया है, उसी तरह 11 के बाद यहाँ 13 का स्क्वायर करेंगे, 13 का स्क्वायर होता है 169, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 169, यानी कि option number B. Question number 39 का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही रहेगा। चलिए आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर 40, 83 का रिलेशन है 25 के साथ, उसी तरह 29 का रिलेशन किसके साथ है आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने गिवन है। फर्स्ट ऑप्शन है 44, सेकंड ऑप्शन आपके पास है 49, थर्ड ऑप्शन है आपके पास 40 और लास्ट ऑप्शन है 63। लास्ट ऑप्शन है 63। तो जिस किसी को इस क्वेश्चन का आंसर पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को करने का सही लॉजिक क्या रहेगा। 8 और 3 दोनों डिजिट को माइनस कर देंगे आपस में तो आपके पास आएगा 5 और 5 का स्क्वायर करेंगे तो आएगा 25। सेम लॉजिक यहाँ लगाएंगे, 9 माइनस 2 डिजिट करेंगे, इन दोनों को माइनस करेंगे तो 7 आएगा, 7 का स्क्वायर करेंगे तो आएगा 49। मतलब इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 49, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा।
अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।